Hello friends, welcome to Adi's creation. तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं ये सुंदर सा cake डिज़ाइन, जिसमें मैंने विदाउट नोज़ल से बहुत ही सुंदर सा यहाँ पे cake का डिज़ाइन बनाया है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो एंड तक ज़रूर देखना और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्या करने वाली हूँ, cake को अच्छे से क्रम कोटिंग करके लिया था मैंने और इसके बाद मैं येलो कलर अप्लाई करने वाली हूँ, because जो कस्टमर को कलर चाहिए था cake के लिए वो येलो कलर चाहिए था। तो यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल लाइट शेड में ही येलो कलर के क्रीम से पूरे cake को अच्छे से कवर करके लिया है। अगर आप चाहिए तो डायरेक्टली आप नॉर्मल क्रीम के ऊपर भी कलर अप्लाई कर सकते हो। cake को अच्छे से हमें कवर करके लेना है। कभी भी याद रखना है, जब भी हम लोग cake को अच्छे से कवर करते हैं क्रीम से तो साइड से सबसे पहले स्टार्ट करो, ताकि जो cake है अपना बेस पे भी बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। और उसके बाद इसी तरीके से ऊपर से cake के ऊपर क्रीम अप्लाई करो और अच्छे से इसे स्प्रेड करते जाओ। अभी स्प्रेड करने के लिए भी अगर आप पैलेट नाइफ से करने के बाद भी अगर फिनिशिंग बहुत ही सुंदर नहीं आ रहा है तो आपको स्क्रेपर का यूज़ करना है, या नॉर्मल जो कोई फाइल का छोटा पुराना टुकड़ा रहेगा उसका भी यूज़ कर सकते हो, या आपके पास कोई भी पुराना जो अनयूज़ है वो डेबिट या क्रेडिट कार्ड भी आप ज़रूर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने पैलेट नाइफ से अच्छे से क्रीम को अप्लाई करके लिया है। जहाँ पे भी गैप है या अनइवन क्रीम है वहाँ पे अच्छे से हमें स्प्रेड करते जाना है। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे तो यहाँ पे स्क्रेपर का यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पे कोम स्क्रेपर का ही यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही सुंदर सा यहाँ पे ये डिज़ाइन मिल जाता है और ज़्यादातर मैं ये एक यही स्क्रेपर का यूज़ करती हूँ। अगर चाहिए तो आप यहाँ पे टेक्सचर भी कर सकते हो या जो अपना ऑयल का ग्रीजिंग ब्रश रहता है उसका भी आप ज़रूर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने साइड से अच्छे से स्क्रेपर को घुमा के लिया है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो भी ये ऊपर वाली क्रीम है एक्स्ट्रा की उसे अच्छे से हम लोग फिनिशिंग करने वाले हैं। बहुत ही सुंदर सा यहाँ पे फिनिशिंग हमें मिल जाएगा। और इससे क्या होता है, cake दिखते टाइम भी सुंदर दिखता है और जो साइड के एजेस है वो भी बहुत ही ज़्यादा क्लीन एंड नीट दिखते हैं। तो आप देख सकते हो इसी तरीके से बहुत ही हल्के हाथों से हमें क्रीम को अच्छे से निकाल के लेना है। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे तो इसके ऊपर हम लोग टेक्सचर भी दे सकते हैं, या जैसे मैंने कहा कि आप ऑयल ग्रीजिंग ब्रश का भी यूज़ कर सकते हो या कोम स्क्रेपर का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने कोम स्क्रेपर का ही यूज़ किया है और आप देख सकते हो एकदम हल्के हाथों से cake के ऊपर इसे जस्ट रख देना है और इसी तरीके से थोड़ा सा टर्न टेबल को घुमाना है। बहुत ही सुंदर सा यहाँ पे हमें पैटर्न मिल जाता है। और अगर साइड से एक्स्ट्रा वाली क्रीम आई रहेगी तो आप इसी तरीके से उसे निकाल सकते हो। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे तो यहाँ पे हम लोग डिज़ाइन करने वाले हैं। जो मैं आज डिज़ाइन करने वाली हूँ विदाउट नोज़ल, आप इसी तरीके से कोई भी स्टार नोज़ल का यूज़ करके या जो भी छोटे छोटे नोज़ल्स है उनका यूज़ करके भी कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे मैंने बहुत ही अलग अलग कलर लिए हैं और इनका यूज़ करके अभी हम लोग डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे।
तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने क्रीम में ब्राउन कलर यूज़ किया था और इसे अच्छे तरीके से साइड से हमें स्प्रेड करते जाना है। छोटी सी लाइन यहाँ पे हमें ड्रॉ करनी है। अभी यहाँ पे आपको जितना भी कलर यूज़ करना है उसके अकॉर्डिंगली ही आपको कलर का भी इस्तेमाल करना है। बहुत ही ज़्यादा क्रीम बना के वो यूज़ भी नहीं होती है और बहुत ही ज़्यादा कलर अगर आप क्रीम में टेस्ट करोगे या क्रीम में मिक्स करोगे तो क्रीम भी बहुत ही ज़्यादा कड़वी हो जाती है। तो जितनी क्रीम यूज़ करनी है उसके अकॉर्डिंगली ही आपको यहाँ पे कलर ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से ब्राउन कलर का यूज़ किया है। इसके बाद छोटे छोटे मैं मार्किंग करने वाली हूँ, मतलब जितने मुझे फ्लावर्स चाहिए cake के ऊपर उसी तरीके से यहाँ पे आपको छोटा सा जो फ्लावर का मिडल वाला पार्ट रहता है वो यहाँ पे मैं ड्रॉ करके ले रही हूँ ताकि मुझे प्रॉपरली यहाँ पे फ्लावर्स मिल जाए। तो यहाँ पे मेरे छोटे छोटे डॉट्स तो ड्रॉ हो चुके हैं। इसके बाद मैं अभी छोटा सा फ्लावर बनाने वाली हूँ पिंक कलर की क्रीम से। देख सकते हो कोई भी नोज़ल का मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है। छोटे छोटे से यहाँ पे डॉट दे के आप बहुत ही सुंदर तरीके से इस टाइप से फ्लावर बना सकते हो। और सेम टेक्निक का यूज़ करके विद नोज़ल आप भी फ्लावर बना सकते हो। अगर आपको स्टार नोज़ल यूज़ करना है या छोटा सा जो भी राउंड नोज़ल रहता है वो यूज़ करना है तो वो भी आप ज़रूर यूज़ कर सकते हो। और इसमें आप बहुत ही वैरायटी में या बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट कलर का इस्तेमाल करके बहुत ही सुंदर एंड यूनिक ऐसे cake के डिज़ाइन बना सकते हो। अभी इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, तो यहाँ पे मैंने ऑरेंज कलर का क्रीम लिया था। देख सकते हो मैंने एकदम छोटा छोटा सा ही यहाँ पे डॉट दिया है और क्रीम भी मैंने जो यूज़ की है पाइपिंग बैग में वो भी बहुत ही ज़्यादा कम है। तो इसी तरीके से जितनी आपको क्रीम चाहिए उतनी ही आपको क्रीम यहाँ पे बना के लेनी है। तो आपको कलर का इफ़ेक्ट भी बहुत ही सुंदर मिलेगा और इतनी छोटी छोटी सी जो भी आप फ्लावर बनाओगे वो दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखेगी, क्योंकि आपने जो कलर यूज़ किया होगा वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखेगा। तो इसी तरीके से यहाँ पे हमारे जो ये छोटे से फ्लावर्स है ये तो बना के रेडी है। अभी इसके बाद आप क्या कर सकते हो, cake के जो मिडल वाला पार्ट है यहाँ पे अगर कोई आपको स्पेशल टैग यूज़ करना है तो वो भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको कोई डिज़ाइन करनी है तो वो डिज़ाइन भी आप कर सकते हो। यहाँ पे मेरे पाइपिंग बैग में छोटे से ग्रीन कलर की क्रीम अवेलेबल थी इसलिए मैंने इसी का यूज़ किया था। अदरवाइज़ आप पाइपिंग बैग को भी कट दे के छोटे छोटे से इस तरीके से लीव्स भी बना सकते हो। देख सकते हो बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन है यहाँ पे हमें मिल रहा है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पे मिडल में भी मैं लीव्स बना के ले रही हूँ। यहाँ पे आप कोई डिफरेंट फ्लावर्स या डिफरेंट डिज़ाइन भी ज़रूर कर सकते हो।
देख सकते हो एकदम छोटे से यहाँ पे मैंने लीव्स बना के लिए है। बहुत ही सुंदर सा यहाँ पे हमारा ये cake लग रहा है। और इसके बाद मैंने क्या किया था, जैसे कि मैंने कहा अगर मिडल में आपको कोई स्पेशल टैग यूज़ करना है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, बट मैंने सेम डिज़ाइन रिपीट की थी क्योंकि वो डिज़ाइन जो कस्टमर की डिमांड थी उसी के अकॉर्डिंगली मैंने यहाँ पे बनाई थी। और जो अपना cake है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे सुंदर लग रहा था। तो इसी तरीके से आप ऐसे भी cake को रख सकते हो या कोई डिफरेंट डिज़ाइन भी cake के मिडल वाले पार्ट पे ज़रूर बना सकते हो। अभी इसके बाद यहाँ पे मैं छोटे छोटे से डॉट देने वाली हूँ। जो भी ब्राउन कलर की क्रीम मेरे पास अवेलेबल थी उससे मैंने यहाँ पे छोटे छोटे से डॉट दिए हैं। और थोड़ा सा विदाउट नोजल ही मुझे cake यहाँ पे बनाना था, इसलिए इसके बाद मैंने क्या किया, जो भी छोटी सी पैलेट नाइफ है मेरे पास उससे क्रीम को जस्ट ऊपर की तरफ स्प्रेड किया। तो ये सारे डॉट बनने के बाद यहाँ पे मैंने छोटा सा पैलेट नाइफ लिया है और इसी तरीके से ऊपर की तरफ हमें स्प्रेड करते जाना है। बहुत ही सुंदर सा यहाँ पे हमें पैटर्न मिल जाता है। अभी यहाँ पे आपकी चॉइस है, अगर आपको बॉर्डर करना है तो कर सकते हो, otherwise as it is cake रखोगे और थोड़ा सा जो अपना बेस है cake का उसे क्लीन करोगे तो भी ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख जाएगा। इसी तरीके से मैंने हल्के हाथों से एकदम स्प्रेड करके लिया था। बहुत सुंदर ये डिज़ाइन और बहुत सुंदर ये पैटर्न भी लगता है। यहाँ पे अगर आप ग्रीन कलर यूज़ करोगे या कोई भी फ्लावर में से जो कलर है वो यूज़ करोगे तो भी चलेगा, cake अपना बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखता है। इसके बाद यहाँ पे मैंने बेस को अच्छे से क्लीन करके लिया था। तो आप अभी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, कोई डिफरेंट नोज़ल से भी यहाँ पे डिज़ाइन बना सकते हो या cake को अगर आप ऐसे ही रखोगे तो भी चलेगा। cake बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे हमारा सुंदर लगता है। अभी इस टाइप से अगर कोई डिफरेंट डिज़ाइन बनानी है या cake का जो अपना ऊपर वाला पार्ट है वहाँ पे भी आप सेम पैलेट नाइफ का यूज़ करके बहुत ही अलग से डिज़ाइन ज़रूर बना सकते हो। इसके बाद यहाँ पे मैंने जैसे कहा था मिडल में भी मैंने सेम डिज़ाइन रिपीट किया था, तो वैसे ही मैं अभी ड्रॉ करने वाली हूँ। जो हमारा ब्राउन कलर का लाइन है जो हमने आउटर में दिया है उसी तरीके से यहाँ पे मैं cake के मिडल में भी ड्रॉ करके ले रही हूँ। और इसके बाद सेम छोटे छोटे से अभी हम लोग यहाँ पे फ्लावर्स बनाने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने वीडियो का थोड़ा स्पीड इंक्रीज़ किया था क्योंकि सेम ही डिज़ाइन यहाँ पे मैं रिपीट कर रही थी। देख सकते हो बहुत ही सुंदर सा यहाँ पे हमें डिज़ाइन भी मिल रहा है। तो इसी तरीके से आप अलग अलग टेक्निक्स का यूज़ करके या अलग अलग छोटे छोटे से इस टाइप से फ्लावर बना सकते हो या अनइवन जैसे भी आपको चाहिए, या cake के वन साइड में अगर आपको फ्लावर चाहिए तो इस टेक्निक का भी आप ज़रूर यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें क्रीम भी बहुत कम लगती है और जो डिज़ाइन है वो भी दिखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है।
देख सकते हो छोटे से नोज़ल के साथ यहाँ पे जो हमारे लीव्स भी बन रहे हैं वो भी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे हमारा ये cake का जो फ्रंट वाला डिज़ाइन है, जो टॉप वाला डिज़ाइन है, ये बन के रेडी है। इसके बाद मैंने क्या किया था, मेरे पास थोड़ा सा ब्राउन कलर का क्रीम अवेलेबल था, इसलिए मैंने पाइपिंग बैग को भी कट दिया और छोटी छोटी सी यहाँ पे बॉर्डर बना के ली। तो cake अपना दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे सुंदर लग रहा था। तो इसी तरीके से आप अलग अलग टेक्निक्स का यूज़ करके या अगर आपके चॉइस से आपको जो भी डिज़ाइन पसंद है उनका यूज़ करके बहुत ही ज़्यादा सुंदर एंड क्रिएटिव तरीके से cake यहाँ पे ज़रूर बना सकते हो। तो इसी तरीके से यहाँ पे हमारा ये जो आज का cake का डिज़ाइन था ये बन के रेडी है। तो इस टाइप से अगर आपको नए नए cake सीखने हैं, नए नए cake की रेसिपीज़ देखनी है, नए नए cake की डिज़ाइंस देखनी है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन को ऑल प्रेस करना, ताकि जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और अगर आज का वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना।